Hello guys, welcome back to my YouTube channel by the name of Indian mother. तो आज मैं नान बनाने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने आधा किलो मैदा लिया है। मैं आलू और मैदे से नान बनाऊँगी। मैदे में एकदम बारीक कटी हुई धनिया, चिली फ्लेक्स, अजवाइन, मगरैला, दही, शुगर पाउडर दो चम्मच, नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें, तेल तीन से चार चम्मच, बेकिंग पाउडर बेकिंग पाउडर एक चम्मच डालें और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लें। सब चीज़ जब अच्छे से मिल जाए तो बिल्कुल बारीक मसला हुआ आलू डालें, उबाल के रखें। ताज़ा गरम गरम ही आलू को एकदम मसल लें। अगर छोटा छोटा पार्ट में रह गया तो फिर नान अच्छे से फुली फुली नहीं तैयार होगी। सॉफ्ट तो होगी पर फूलेगी नहीं अच्छे से। इसे दूध, जब पानी की ज़रूरत पड़े तो दूध डाल के अच्छे से इसका एक मुलायम डो तैयार कर लें। डो बिल्कुल तैयार है। अब इस पर एक चम्मच के करीब तेल लगाकर इसे अच्छे से पाँच से दस मिनट रेस्ट करने के लिए रखेंगे। डो हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। इससे आप अपने मनपसंद आकार की लोई काटें। मैं रोटी से थोड़ी बड़ी लोई काट रही हूँ। इसे बेलना बहुत ही आसान है। लोई पे सूखे आटा हल्का हल्का अप्लाई करें और गोल धीरे धीरे घुमाकर बेलें। घर पर ही रेस्टोरेंट की तरह नान बिल्कुल फुली फुली और मुलायम नान तैयार हो जाती है। जब एक तरफ़ से सिक जाए तब इसमें हल्का सा तेल लगाकर अच्छे से सेक लें। ये बनकर बहुत ही स्वादिष्ट तैयार होती है। मैं यहाँ पर से अपनी वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर रही हूँ ताकि सभी रोटियों को बनते हुए आप देखें। अब घी में लहसुन लच्छेदार कटा हुआ और बिल्कुल बारीक कटा हुआ हरी मिर्च डाल के हल्का सा गरम करें और नान पे अप्लाई करें।
ज़बरदस्त गार्लिक Naan बनकर तैयार है। सभी पे घी लहसुन लगाने के बाद हरी धनिया छिड़क दें और एंजॉय करें। चिकन, मटन किसी भी चीज़ के साथ ये बहुत टेस्टी लगेगा। Thanks for watching. Stay connected. Please like, share and subscribe my channel. Thank you.